अस्सलामुअलैकुम my viewers, hope you all doing well. मैं हूं Malaika और आप देख रहे हैं Malaika Food Secrets। आज मैं आप लोगों से शेयर करूंगी एक cup मैदे से ढेर सारे chocolate snacks की रेसिपी, जो कि बनाने में एकदम आसान और बिना झंझट के बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस आप ये स्नैक्स बना सकते हैं एकदम आसान तरीके से। तो बस वीडियो में एंड तक बने रहें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। साथ में बेल आइकन को ऑन करने से जब भी मैं न्यू मज़ेदार रेसिपी अपलोड करूंगी तो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए chocolate snacks की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे सबसे पहले हम ले लेंगे एक बोल और उसमें ऐड होगा मैदा। तो यहाँ पे मैदा मैंने एक cup भर के लिया है, जिसको मैंने पहले ही छान लिया था। तो यहाँ पे छानना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो भी कीड़ा वगैरह है वो साइड पे हो जाए। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी। तो यहाँ पे पिसी हुई चीनी इसमें ऐड हुआ है फोर टेबल स्पून भर के। नॉर्मल चीनी होती है उसे आप मिक्सी जार में पीस लीजिए, तो यहाँ पे आपके पास पिसी हुई चीनी आ जाएगा। ये मैंने ऐड किया है कॉर्नफ्लोर टू टेबल स्पून भर के और ये है ऑयल वन टेबल स्पून भर के। साथ ही यहाँ पे हम ऐड करेंगे वनीला एसेंस। तो यहाँ पे वनीला एसेंस मैंने इसमें ऐड किया है टू से थ्री ड्रॉप्स। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं हाफ teaspoon. तो यहाँ पे अब हम इन सबको मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे विदाउट लम्स। ऑयल के बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम यहाँ पे ले लेंगे पानी। तो यहाँ पे पानी मैंने हाफ cup से कम लिया है और यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको एकदम सख्त सा गूंद लेंगे। बिल्कुल भी यहाँ पे सॉफ्ट या नॉर्मल नहीं गूंदना, एकदम सख्त सा गूंद के इसके हम दो पेड़े बना लेंगे। इनको डिवाइड कर लेना है टू पीसेस में और उसके बाद इनके पेड़े बना के एक को हम कटोरी में निकाल के साइड पे कर लेंगे। और यहाँ पे इस वाले पार्ट पे हम थोड़ा सा डालेंगे Coco powder. तो यहाँ पे Coco powder इसमें जाएगा टू टेबल स्पून भर के। तो यहाँ पे Coco powder add कर लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिला लेंगे इस पेड़े में। तो यहाँ पे पाउडर को हमने पेड़े में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको यहाँ पे पानी की ज़रूरत पड़े कि डालना चाहिए तो बिल्कुल थोड़ा सा दो से तीन कतरे पानी डाल के इसको एकदम इस तरीके से डो की फॉर्म में ला दीजिए, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। अब हम यहाँ पे ले लेंगे इस पेड़े को, जिस पेड़े को हमने रखा था कटोरी में। यहाँ पे थोड़ा सा मैदा डस्ट ऑफ करके पेड़े को हमने थोड़ा सा बड़ा कर लेना है फिंगर्स की हेल्प से। उसके बाद यहाँ पे बेलन, तो यहाँ पे बेलन की हेल्प से इस पेड़े को हमने अच्छे से बेल लेना है। तो यहाँ पे इस तरीके से अच्छे से बेल लेने के बाद इसे हम निकाल लेंगे किसी प्लेट में और यहाँ पे हम ले लेंगे chocolate डो को और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हम मैदा डस्ट ऑफ करेंगे और उसके बाद यहाँ पे इस पेड़े को हमने पहले किनारों से बड़ा कर लेना है ताकि बेलने में आसानी रहे। और यहाँ पे अब हम इसको बेलन की हेल्प से अच्छे से बेल लेंगे, जैसा कि हमने दूसरी रोटी बेली थी वैसे इसको बेल लेना है। तो यहाँ पे इसको भी बेल लेने के बाद इसको उठा लेंगे हाथ में और दूसरे हाथ से हम इस पे डाल देंगे वनीला के पेड़े को और उसके बाद इसके ऊपर हम लगा लेंगे पानी। तो यहाँ पे बिल्कुल भी ऑयल नहीं जाएगा, पानी एकदम अच्छे से इस पेड़े पे लगा लेने के बाद इसके ऊपर हम रख देंगे chocolate डो को जो हमने बेल के रखा हुआ था। तो यहाँ पे एकदम अच्छे से अच्छे से सेट कर लेना है इस पेड़े के ऊपर chocolate डो को और उसके बाद chocolate डो के ऊपर भी हम लगा लेंगे पानी। तो यहाँ पे पानी पूरी रोटी पे अच्छे से लगा लेने के बाद अब हम एक साइड से उठा के अंदर की तरफ बहुत ही एहतियात से और एकदम अच्छे से रोल कर लेंगे इसको। तो यहाँ पे अच्छे से प्रेस कर करके अंदर की तरफ हम इसको फोल्ड कर लेंगे, बिल्कुल भी लूज़ नहीं करना, टाइटली अच्छे से फोल्ड करके हाथ में ले लेंगे इस रोल को और उसके बाद यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा और प्रेस कर लेंगे ताकि ये एकदम सेट होके आ जाए। तो यहाँ पे इसको अच्छे से रोल कर लेने के बाद अब हम यहाँ पे एक लेंगे एक प्लेट और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा मैदा। तो यहाँ पे मैदा डस्ट ऑफ कर लेने के बाद एक ही सीध में रख देना है इस रोल को और उसके बाद यहाँ पे हम इसको अच्छे से पैक कर लेंगे और इसको हम रख देंगे Freezer में। तो यहाँ पे Freezer में इसको रखना है 1 से 1.5 घंटे के लिए ताकि ये एकदम अच्छे से सेट होके आ जाए। तो यहाँ पे 1 से 1.5 घंटा गुजर गया है और ये जो रोल है ये एकदम सेट होके आ गया है स्नैक्स का। अब हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे और यहाँ पे एक और दफ़ा इसको हल्का सा प्रेस करके एक और दफ़ा शेप दे देंगे ताकि ये एकदम रोल की शेप में आ जाए। और उसके बाद यहाँ पे इसके एंड्स को हमने काट के साइड पे कर देना है और यहाँ पे हम ले लेंगे एक धागा और धागे की हेल्प से हमने आ, इसको काट लेना है। तो अगर आपको छुरी की हेल्प से इजी लगता है तो आप उससे भी कट कर सकते हैं, लेकिन छुरी से ज़्यादा मुश्किल होगा। तो यहाँ पे धागे की हेल्प से कट करेंगे तो एकदम इक्वल कटेगा। तो यहाँ पे बस आप इस तरीके से इसको धागे को रखें और यहाँ पे दोनों हाथों से इस तरीके से प्रेस करें तो एकदम परफेक्टली यहाँ पे हमारे पास स्नैक्स का शेप आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं एकदम इस तरीके से कर देना है हमने। सारे स्नैक्स को शेप दे देने के बाद यहाँ पे साइड पे हम ले लेंगे एक पैन और उसमें हम डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ पे जो ऑयल है ये एकदम नीम गर्म है और नीम गर्म ऑयल में हमने क्या करना है, एक एक करके बहुत ही एहतियात से इन स्नैक्स को डाल देना है ऑयल में। तो यहाँ पे हमने सारे स्नैक्स को डाल देने हैं इस पैन में, जितना स्पेस है उसके हिसाब से ऐड कीजिए। तो यहाँ पे स्नैक्स को डाल लेने के बाद फ्लेम को यहाँ पे मैंने मीडियम टू लो ही रखा है ताकि जो हमारे स्नैक्स हैं वो अंदर तक एकदम कुक हो जाए। तो यहाँ पे एक साइड से कलर चेंज हो गया है और पक चुका है, साइड्स को हम चेंज कर लेंगे। तो यहाँ पे साइड्स को चेंज करने के बाद दूसरी साइड से भी हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको पकने देना है 5 से 6 मिनट के लिए। और यहाँ पे जो स्नैक्स हैं ये एकदम फ्राई हो चुके हैं, इनको हम निकाल लेंगे किसी प्लेट में। तो यहाँ पे हम बहुत ही ज़्यादा आसान और कम बजट में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस chocolate कुकीज़ तैयार है। इसे आप स्नैक्स भी बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है गाइस, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको ये कुकीज़ की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है इंशाल्लाह। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करने से जब भी मैं न्यू मज़ेदार रेसिपी अपलोड करूँगी तो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। और मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखें। बाय।